कतर की राजधानी दोहा में एक हलचल देखने को मिल रहा है। इस हलचल का कारण FIFA WORLD CUP 2022 है। ये आज तक का सबसे महँगा वर्ल्ड कप है। इसमें टोटल खर्च दो सौ उनतीस बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा होने वाला है। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं, रसिया ने जब 2018 का FIFA वर्ल्ड कप होस्ट किया था तो उसे 11 बिलियन डॉलर का खर्च पड़ा था। और इसके साथ साथ कतर में कुछ विवाद भी हुए। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कतर में क्या-क्या हुआ। से कतर में वर्ल्ड कप स्टार्ट होने जा रहा है। इस वर्ल्ड कप में 32 टीम खेलेंगी। कतर मिडल ईस्ट का पहला ऐसा कंट्री है जो FIFA वर्ल्ड कप होस्ट करने जा रहा है। इससे पहले इस कंट्री में बस एक फुटबॉल STADIUM था और यहाँ बहुत गर्मी भी पड़ती है और इंफ्रास्ट्रक्चर में भी बहुत सुधार की ज़रूरत थी। इसी वजह से इस कंट्री को इतना पैसा खर्च करना पड़ा और कतर ने दुनिया का ध्यान अपने इधर आकर्षित करने के लिए सेलिब्रिटी को भी हायर किया और इसके साथ साथ कतर पे बहुत सारे आरोप भी लगे, जैसे माइग्रेंट लेबर के राइट पर सवाल उठाया गया। 2 दिसंबर 2010 को यह घोषणा हुआ कतर FIFA WORLD CUP 2022 को होस्ट करेगा और इतनी बड़ी जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए इस छोटे से देश के पास बस 12 साल का वक्त था। इस 12 साल में इस कंट्री को आठ STADIUM, इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत सुधार, रेलवे लाइन और 10 लाख लोगों के रुकने के लिए होटल का भी इंतजाम करना था। गर्मी के वजह से यहाँ सबसे ज़्यादा पैसा खर्च कूलिंग सिस्टम में होने वाला था और इस वर्ल्ड कप के सिक्योरिटी के लिए कतर ने पाकिस्तानी आर्मी की सहायता ली है। STADIUM का सबसे सस्ता टिकट पाँच हज़ार रुपये का है। यह इवेंट 18 दिसंबर 2022 तक चलेगा। देखना होगा फीफा वर्ल्ड कप कितना सक्सेसफुल होता है।